इस लेक्चर के अंदर आपको एक कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूँ, triangulation. Triangulation क्या होती है? Triangulation, ट्राई एंगल का तो आपको पता है ना, ऐसे तीन कोने उसके बने होते हैं और तीनों चीज, अ, तीनों साइड्स उसकी इक्वल होती हैं। अब मैं आपको बताता हूँ स्टैट की ज़ुबान के अंदर triangulation किसे कहते हैं। Triangulation अगर इसके स्पेलिंग देखें so it's something like triangulation. ये निकला है ट्राई एंगल से। ट्राई एंगल, ट्राई एंगल क्या होती है? मुसल्लस जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। ये मेरी लिखाई थोड़ी सी ऐसी है तो इस वजह से मुसल्लस जो है वो मुसल्लस साहिबा ख़राब बन गई हैं, but I can try, yes now you can see. So ये हमारे पास है triangulation. अब triangulation जो होती है उसका मेन मकसद ये होता है कि एक हमारा एम है सेंटर में, और आप triangulation की बेस पे देख सकते हैं कि इस एम को पहुंचना है, यहाँ से पहुंचे तब भी वही हो, यहाँ से पहुंचे तब भी वही हो, यहाँ से पहुंचे तब भी वही हो, यानी कि तीन तरीकों से आप उस एम तक पहुंच पाएँ, ठीक है। ये आपका एम है। अब होता क्या है, ज़्यादातर ये वाली टेक्निक जो है ये यूज़ करते थे जियो मैपर्स, ठीक है, जो ज़मीन के नक्शे बांधते थे, या आपके जो सेलिंग वाले लोग हैं वो इसको यूज़ करते हैं, जो समुद्रों के अंदर, अ, कश्तियाँ वगैरह लेके जाते हैं, या नेविगेशन के लिए ये टेक्निक यूज़ की जाती थी। आज के दौर में triangulation जो है ये बेसिकली आपकी लोकेशन को फाइंड आउट करने के लिए भी यूज़ होती है। अगर आप इस जगह पे हैं, ठीक है, इस जगह पे होने का मतलब ये है कि आप बेसिकली इस जगह पे होने का मकसद ये है कि आपको लोकेट किया जा सकता है, यानी कि आपके पास एक मोबाइल है, मोबाइल में है एक सिम, उस सिम की लोकेशन फाइंड आउट करने के लिए ये जो है टावर लगा है एक यहाँ पे, ये टावर कहता है कि आप यहाँ पे हो और ये बताता है कि ये यहाँ पे भी हो सकते हो, यहाँ पे भी हो सकते हो, ठीक है, आपकी जो प्लस माइनस एरर्स बता के। और दूसरा एक टावर कहता है कि जो यहाँ पे लगा हुआ है टावर, वो ये कहता है कि आप यहाँ पे भी हो, यहाँ पे भी हो सकते हो, यहाँ पे भी हो सकते हो। तीसरा टावर कहता है यहाँ पे जो है वो कहता है आप यहाँ पे भी हो, यहाँ पे भी हो सकते हो, यहाँ पे भी हो सकते हो। सो triangulation मेथड के थ्रू आप एग्जैक्टली उस लोकेशन का पता लगा सकते हैं कि जहाँ पे आप हैं। ऑन दी अदर साइड यही नॉर्मली अगर आप किसी एक एम पे लगाएं, यानी कि मैंने एक एम पे पहुंचना है, तो मैं क्या करूं कि मेरे पास उस एम को पहुंचने के लिए हर तरीके से मैं वहां पे पहुंच सकूं। से फॉर एग्जांपल हमारे पास एक प्रॉब्लम है, उस तक हमने पहुंचना है, और प्रॉब्लम क्या है मैं अभी आपको दिखाता हूं कि हमने सिटी में पोल्यूशन को चेक करना है, यानी कि अर्बन पोल्यूशन।
ठीक है, इसका पहला मेथड ये है, मेथड नंबर वन इज कि आप उस एक सिटी की हेल्थ रिपोर्ट्स चेक कर लें, हेल्थ रिकॉर्ड्स, यानी कि उस सिटी के अंदर जितने लोग हैं उनको कौन-कौन सी डिजीज़ हो रही हैं, क्या उन्हें लंग्स की कोई डिजीज़ हो रही है, जैसे पाकिस्तान के अंदर आजकल लाहौर के अंदर स्मॉग बड़ी छाई हुई है, डिफरेंट अदर कंट्रीज़ में, कंट्री साइड पे भी और डिफरेंट अदर सिटीज़ के अंदर भी। सो हेल्थ रिकॉर्ड चेक कर लें, पहला तरीका ये है। दूसरा तरीका आपके पास ये है जनाबे वाला कि आप वहाँ के एयर क्वालिटी मैट्रिसेस चेक कर लें, एयर क्वालिटी मैट्रिक्स, यानी कि विंड स्पीड कितनी है, फलां चीज़ कितनी है, फलां चीज़ कितनी है, फलां चीज़ कितनी है, जो आपकी ऐप्स में भी अक्सर औकात आ रहा होता है एयर क्वालिटी का, ठीक है, डस्ट कितनी है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। फिर तीसरी चीज़ आप क्या चेक करें, नंबर थ्री इज कि आप एयर क्वालिटी को मॉनिटर कर रहे हैं, but what you can do, आप सैटेलाइट इमेजरी ले लें, सैटेलाइट इमेजेस, इन तीनों चीज़ों की बेस पे आप क्वालिटी को मेजर करें, ठीक है। अब हेल्थ रिकॉर्ड्स जो हैं ये बताते हैं कि जनाब हेल्थ और डिजीज़ेस बहुत ज़्यादा आ रही हैं, आप उसके रिजल्ट ले लें, ठीक है। दूसरे आप ले लें एयर क्वालिटी के मैट्रिक्स के, तीसरे आप ले लें जनाब सैटेलाइट इमेजरी के। अगर ये तीनों पॉइंट आपको बताते हैं कि लाहौर जैसा सिटी इस वक्त पोल्यूटेड है, जैसे पिछले दिनों एक रिपोर्ट भी आई थी कि पाकिस्तान के अंदर लाहौर के अंदर कोई कोई बंदा रह रहा है तो वो सात साल कम जी रहा है ऑन एन एवरेज दूसरे सिटीज़ में रहने वाले लोगों के, ड्यू टू पोल्यूशन। तो अगर ये तीनों एक्सपेरिमेंट्स एक ही नतीजे पे पहुंच रहे हैं, इस मेथड को बोलते हैं हम triangulation. यानी कि आप एक चीज़ पे रिलाई नहीं करते कि यहाँ से हम यहाँ पे पहुंच जाएं, दैट्स इट, नहीं, आप तीन तरीकों से या तीन से ज़्यादा तरीकों से आप उसी एक एम को चेक करते हैं कि क्या ये ट्रू है या नहीं। इस मेथड को बोलते हैं triangulation, ठीक है। यानी कि अगर आप अर्बन पोल्यूशन को सर्च कर रहे हैं तो अर्बन पोल्यूशन को आप किस तरीके से मेजर करेंगे, आप एयर क्वालिटी को मेजर कर लें, आप हेल्थ रिकॉर्ड्स को मेजर कर लें, आप सैटेलाइट इमेजेस को मेजर कर लें। अगर आप तीनों से एक नतीजे पे पहुंचते हैं, और इससे क्या होगा बेसिकली, इससे एक तो आपका डेटा रिलायबल होगा, क्योंकि आपको पता है अगर एक चीज़ पोल्यूशन को ज़्यादा बता रही है तो दूसरी उसको कंफर्म और वेरीफाई भी कर रही है। सो यू कैन से कि आपका डेटा वैलिड है, रिलायबल है। उसके लिए ये टेक्निक यूज़ होती है triangulation. On the other side triangulation के अलावा you can also use another example. मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ triangulation में पहले, फिर हम देखते हैं कि किस तरीके से ये triangulation जो है हमें हेल्प आउट कर सकती है टू अंडरस्टैंड मैनी थिंग्स। एक और आपको एग्जांपल मैं ये देता हूँ मार्केट रिसर्च की।
मार्केट रिसर्च के अंदर क्या होता है, मैं आपको यहाँ पे केस स्टडी एक बताता हूँ, आपको फिर समझ लग जाएगी। कंपनी है, एक कंपनी है, फॉर एग्जांपल आप लगा लें codanics। codanics एक कंपनी है, ये क्या करती है, सबसे पहले इन्होंने कंडक्ट किया सर्वे कस्टमर का, कस्टमर सर्वे, ठीक है। उसके जो रिजल्ट आए, सेकंड पे क्या किया गया, इन्होंने अपना सेल्स का डेटा देखा कि क्या ये दोनों आपस में कोरिलेट कर रहे हैं, यानी कि जो कस्टमर्स का सर्वे हमने लिया है और सेल्स जो है हमारी, अगर कस्टमर कह रहे हैं कि हम बहुत अच्छा आपकी codanics की टीम हमें पढ़ा रही है और आप जो चीज़ें हमें सेल आउट कर रहे हैं वो बहुत अच्छे चल रहे हैं, then I can actually correlate with that कि अगर सेल्स ज़्यादा हैं और कस्टमर हैप्पी हैं, इसका मतलब है कि हमारी सेल्स और कस्टमर का डेटा दोनों जो हैं वो कोलैबोरेट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। नंबर थ्री इज़, मैं सेम चीज़ को देखते हुए एक और अंदाज़ा लगाऊंगा कि जब हम सोशल मीडिया पे कोई पोस्ट करते हैं, क्या उसके सेंटिमेंट एनालिसिस भी इसी एक डायरेक्शन में जा रहे हैं, सेंटिमेंट्स, यानी कि सोशल मीडिया पे हमारी पोस्ट के नीचे जो कमेंट्स कर रहे हैं, क्या वो भी इसी चीज़ पे कमेंट कर रहे हैं कि बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं और आपके जो लेक्चर्स हैं वो हमें बहुत अच्छे तरीके से मिल रहे हैं और आपकी टीम अच्छे से कोलैबोरेट कर रही है। So these three things are reaching to one aim कि हमने सेल्स इंप्रूव करनी है। सेल्स इंप्रूव करने के लिए we can actually link this कि लोग हैप्पी हैं, सेल्स हमारी बढ़ रही हैं, सेंटिमेंट अच्छे हैं, और उन सेंटिमेंट्स को एनालाइज करके we can provide something very specific जो कीवर्ड्स उसके अंदर यूज़ हुए होंगे। से फॉर एग्जांपल मैं एक पोस्ट करता हूँ और सर्वे में भी पूछता हूँ और सेल्स के डेटा पे भी देखता हूँ कि कौन सा कोर्स हमारा ज़्यादा हिट होता है। अगर वो पाइथन का चिल्ला है और वही सोशल मीडिया पे भी ज़्यादा कमेंट्स हैं उसके और कस्टमर्स के सर्वे के अंदर भी उन्होंने बोला कि एक और चिल्ला करवाएं, सो मैं सेल्स का डेटा भी देख के तीनों से एक ही रिजल्ट पे पहुँच सकता हूँ। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। इसी तरीके से हिस्ट्री के जो स्टूडेंट्स होते हैं, जब वो डेटा कलेक्ट करते हैं, वो क्या करते हैं, हिस्ट्री वाले हिस्टोरिकल स्टडीज़ को देखने के लिए सबसे पहले तो वो लेटर्स वगैरह देखते हैं कि किसने किसको ख़त लिखा था, क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था। रोमियो जूलियट की स्टोरी होगी, या अक्सर औकात लोग कहते हैं कि जी आइंस्टाइन को भी जो है हमारे डिफरेंट साइंटिस्ट ने जो खतूत हैं वो भेजे थे, उनके साथ उनकी गुफ्तगू होती रही थी। So these kind of things, letters हो गए, कोई उनकी उस वक्त के कोई मुकाले हो गए, या कहीं पे उनकी मीटिंग के जो की पॉइंट्स हैं वो हो गए। पहली चीज़ ये हिस्टोरियंस देखते हैं। फिर वो क्या करते हैं, सेकेंडरी रिसोर्सेज को देखते हैं, यानी कि आर्टिकल्स वगैरह अगर किसी ने लिखे हैं उनके लिए, या बुक्स लिखी हैं, ठीक है। फिर तीसरा ये देखते हैं कि क्या कोई आर्कियोलॉजिस्ट इस चीज़ को आर्कियोलॉजी के अंदर ये चीज़ कंफर्म हुई है, then they can say, say for example अगर आप मिस्र की बात करें तो आपको पता है कि इजिप्शियन सिविलाइजेशन जो है इसके ऊपर अच्छी खासी रिसर्च हो चुकी है। सो वो तीन तीन चार चार तरीकों से चेक करते हैं कि कैसे आपका डेटा जो है वो वैलिड एंड रिलायबल हो सकता है। So triangulation is a method जहाँ पे आप डिफरेंट टेक्निक्स को यूज़ करते हैं to reach at a single data point. और पिलर्स ऑफ triangulation, तीन किस्म के पिलर्स हैं इसके, अ, बल्कि चार किस्म के इसके पिलर हैं, तीन नहीं, सॉरी फॉर दैट। और चार जो पिलर हैं उसको हम देखते हैं। नंबर वन जो पिलर्स हैं triangulation के पिलर्स, यानी कि इनके ऊपर triangulation मैटर करती है। Number one is data triangulation. Data triangulation क्या होती है? Gathering data from different sources to answer the same question. यानी कि मैंने सर्वे भी कर लिया, मैंने सोशल मीडिया से भी डेटा ले लिया, सेल का भी डेटा। सो डिफरेंट पोजीशन से, डिफरेंट जगहों से डेटा इकट्ठा करना to answer the same question. Second one is methodological triangulation. Methodological triangulation ये क्या होती है कि आप डेटा को तो मेजर कर रहे हैं लेकिन डिफरेंट मेथडोलॉजीज के साथ आप मेजर करें, ठीक है, यूजिंग डिफरेंट मेथड्स और techniques to collect and analyse the same data. Data आ गया, अब उसके ऊपर तीन से चार डिफरेंट मेथड्स लगाएँ, फिर बेस्ट वाला जो है वो चूज करें, ठीक है, triangulation. फिर तीसरा हमारे पास जो पिलर है that is theoretical triangulation. Number four, इसमें आप डिफरेंट थ्योरीज को यूज करते हैं, ठीक है, पर्सपेक्टिव डिफरेंट किस्म के। नंबर फोर इज आपका बहुत इंपॉर्टेंट जो है इन्वेस्टिगेटर triangulation. इन्वेस्टिगेटर triangulation क्या होती है कि मल्टीपल रिसर्चर जो हैं ऑब्जर्व करते हैं सेम स्टडी को, ठीक है, यानी कि एक स्टडी की है एक बंदे ने, फिर दूसरा कहता है मैं भी करता हूँ, तीसरा कहता है मैं भी करता हूँ। इससे क्या होगा, एक तो वैलिड होगा आपका डेटा और रिलायबल होगा, और आपके रिजल्ट भी वैलिड होंगे और आपके रिजल्ट रिलायबल भी होंगे। सो होता क्या है कि जब आप एक ही काम को तीन चार तरीकों से करते हैं ना, तो अगर आप फिर से सेम रिजल्ट पे पहुंच रहे हैं, इसका मतलब है कि आप बिल्कुल कंफर्म कर रहे हैं चीज़ों को। और अक्सर औकात आप रिसर्च में भी देखते हैं एक ही काम को आप रिपीटेडली कर रहे होते हैं ताकि दोबारा बार बार वही चीज़ आपके सामने आए जो आपने, अ, पहले रिजल्ट में सोची थी। और इसी को हम triangulation बोलते हैं। और triangulation हमें क्या-क्या हेल्प आउट करता है वो हम देखते हैं। Triangulation पहला काम क्या करता है, आपकी बेनिफिट्स ऑफ triangulation में क्रेडिबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, क्रेडिबिलिटी आपकी भी, जो काम कर रहे हैं वो भी, जो डेटा होता है उसकी भी। रिड्यूसेस बाइसनेस, रिड्यूसेस बाइस या बाइसनेस। बाइस क्या है इसको हम ज़रूर देखेंगे, अगला टॉपिक ही ये कि गलतियाँ जो हैं या एक ही तरफ झुकाव जो है वो आपका कम हो जाता है। Increase confidence on finding, increased confidence on findings, यानी कि जो हम बात कर रहे हैं वो तीन तीन चार चार जगहों से अगर कंफर्म होके आ रही है, इसका मतलब है triangulation मेथड आपका अच्छा काम कर रहा है, ठीक है। और ये क्या करता है, कंप्रीहेंसिव व्यू भी देता है आपको। किस चीज़ का कॉम्प्रिहेंसिव व्यू? कि आपने जब triangulation लगाई है तो एक पर्सपेक्टिव से क्या आपके पास बात आई, दूसरे पर्सपेक्टिव से क्या आई, तीसरे के क्या आई। इसकी मिसाल मैं देता हूँ, अगर मैं आपको एक डेटा दे दूँ, आप उसको एनालाइज करें और अगर तीन लोग डिफरेंट अपने अपने तौर पे एनालाइज करेंगे तो आप देखेंगे एट द एंड आपके पास तीनों के डिफरेंट आंसर्स होंगे, और वो जो डिफरेंट आंसर्स होंगे मतलब सेम आंसर होंगे लेकिन डिफरेंट मेथोडोलॉजी भी हो सकती है, डिफरेंट टेक्निक भी हो सकती है, डिफरेंट अंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है। इससे क्या होता है, आपके डेटा के ऊपर रिलायबिलिटी जो है वो, डेटा की रिलायबिलिटी जो बहुत अच्छी बढ़ जाती है। लेकिन इसके नुकसानात भी हैं। Triangulation बहुत आसान चीज़ नहीं है, इसके लिए आप कई चीज़ों से लड़ते झगड़ते भी हैं। सबसे पहला काम तो ये है कि अगर रिसोर्सेज ही नहीं है, ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਜੀ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਕਰਨੇ ਨੇ। Is it impossible, really impossible या possible? So you need to think कि क्या मैं कर सकता हूँ या नहीं कर सकता। सो रिसोर्स इंटेंसिव है ये, रिसोर्स इंटेंसिव, ठीक है। सेकंड इज कि यार सिंपल सी बात है, तीन लोग नहीं कर सकते तो कम से कम एक ऐसा करे जो एक्सपर्ट के बराबर हो, ठीक है, यानी कि वो और ऐसे मेथड्स को चूज करे रिलायबिलिटी और वैलिडिटी को बढ़ाने के जो एक्सपर्ट से भी ज़्यादा हो। और अगर तीन लोग काम कर रहे हैं तो कम्प्लेक्स हो जाएगा काम इंटीग्रेशन के लिए, कम्प्लेक्स्ड कम्प्लेक्स इंटीग्रेशन, आपको तीन किस्म के रिजल्ट्स को इंटीग्रेट करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। और इसके लिए आपको एक्सपर्ट्स चाहिए, स्किल रिक्वायरमेंट चाहिए आपको डिफरेंट चीज़ों को समझने के लिए, ठीक है। ये तीन इसकी लिमिटेशंस हैं, लिमिटेशंस, और ये जो ऊपर वाले चार हैं ये इसके फ़ायदे हैं। क्रेडिबिलिटी बढ़ती है, बाइसनेस रिड्यूस होती है और आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, एंड कंप्रीहेंसिव आपके पास जो है वो व्यू आ जाता है। And these are things on actually in modern research. और ये triangulation मेथड जो है ये मॉडर्न रिसर्च के अंदर बहुत हैवी तरीके से यूज़ किया जाता है। और triangulation क्या करता है, बेसिकली आपको नेटवर्किंग का मौका देता है, आपको चीज़ें सिखाने का मौका देता है, चीज़ें सीखने का मौका देता है। और इंटरडिसिप्लिनरी एक्शन के अंदर triangulation बहुत इंपॉर्टेंट किरदार अदा करती है, क्योंकि सारी की सारी दुनिया इंटरडिसिप्लिनरी एक्शंस की तरफ जा रही है। तो आप अगर triangulation मेथड को अच्छे से अप्लाई करते हैं, believe me you can actually get a lot of good results in triangulation. ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको?